AKTU counselling के लिए रजिस्ट्रेशन करने के बाद, या फिर अभी मान लीजिए रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है बी फार्म कोर्स का, सीवीटी यूजी और सीवीटी पीजी के जो कोर्सेज हैं, AKTU बीटेक कोर्स के लिए तो आप सभी ने रजिस्ट्रेशन किया। अब वहां पर एफडब्ल्यू का ऑप्शन आता है और कुछ स्टूडेंट्स को पता भी होगा ये एफडब्ल्यू सीट्स हैं AKTU में, जहां पर पूरी की पूरी ट्यूशन फी आपकी ऑफ हो जाती है। स्टूडेंट कह रहा है कि सर ऐसा मैं क्या करूं जिससे मुझे एफडब्ल्यू सीट मिल जाए, इसके लिए आप हमें कुछ तरीका बताइए और आखिर ये एफडब्ल्यू सीट मिलेगी किसको, ये बहुत बड़ा सवाल है आप सभी का। उसी सवाल का जवाब मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। सबसे पहले तो एफडब्ल्यू क्या है? एफडब्ल्यू एक गवर्नमेंट की स्कीम है, स्टेट गवर्नमेंट की, जिसके तहत आपको हर प्राइवेट या फिर गवर्नमेंट कॉलेज में हर ब्रांच में आपको पांच परसेंट सीटें ऐसी मिलती हैं जिस पर आपकी ट्यूशन फी नहीं लगती, हर कॉलेज में, हर ब्रांच में। ध्यान दीजिएगा, यानी कि ट्यूशन फी लगेगी ही नहीं। ट्यूशन फी क्या है? जैसे बीटेक कोर्स के लिए पचपन हजार रुपए ये ट्यूशन फी है, ये इतनी फी आपकी ऑफ हो जाएगी टोटल फी में से पचपन हजार रुपए। बी फार्म कोर्स के लिए sixty three thousand three hundred रुपए, यानी कि तिरसठ हजार तीन सौ रुपए आपका ऑफ हो जाएगा, मतलब ट्यूशन फी आपसे नहीं ली जाएगी। जो अदर इंफ्रास्ट्रक्चर के चार्जेस हैं और भी कुछ चार्जेस होते हैं वही आपसे लिए जाएंगे, बीस से तीस हजार, चालीस हजार, बस इतना ही आपसे लिया जाएगा। ये जो एक लाख रुपए फी लगती है, नब्बे हजार लगती है, ये इतनी फी आपसे नहीं ली जाएगी। तो इसके लिए आखिर क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, क्या मेरे, मेरे पास ऐसा क्या हो कि मुझे यूनिवर्सिटी या फिर कॉलेज जो है वो एफडब्ल्यू सीट प्रोवाइड करे, वही चीज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िए, वीडियो को लाइक करिए। एफडब्ल्यू के बारे में तो मैंने आपको बता दिया कि एफडब्ल्यू क्या है, किसकी स्कीम है, सब कुछ मैंने आपको बता दिया। बात आती है आखिर ये मिलेगा किसको, ठीक है, इसका सव-, इस सवाल का जवाब देना इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्टूडेंट्स, एफडब्ल्यू सीट उन स्टूडेंट्स को मिलेगी जिनकी रैंक बहुत अच्छी होगी। बहुत अच्छी का मतलब क्या है? अब स्टूडेंट कहेगा ज्यादा से ज्यादा कितनी रैंक तक मुझे एफडब्ल्यू सीट अलॉट हो जाएगी, यानी कि TFW tuition fee waiver seat allot हो जाएगी। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि लगभग आपको आठ लाख रैंक तक एफडब्ल्यू सीट अलॉट होगी। स्टूडेंट बोलेगा सर आठ लाख रैंक तक, इतना ज्यादा रैंक तक एफडब्ल्यू सीट मिल जाएगी, इसका क्या कारण है? इसका कारण है स्टूडेंट्स, लगभग पचास परसेंट छात्र जो हैं जो AKTU के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं वो एफडब्ल्यू सीट के बारे में जानते ही नहीं है, वो जानते ही नहीं कि आखिर एफडब्ल्यू क्या बला है, क्या चीज है। तो इसीलिए क्या है कि बहुत ज्यादा कट ऑफ नहीं जाती है, आपकी बहुत ज्यादा रैंक है फिर भी आपको एफडब्ल्यू सीट मिल सकती है। दूसरी क्या वजह है एफडब्ल्यू सीट के लिए? दूसरी वजह है आपकी रैंक, कि आपकी रैंक बेहतर है तभी आपको एफडब्ल्यू सीट मिल रही है। तीसरी वजह है आपका डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट आपका क्या? इनकम सर्टिफिकेट। वह इनकम सर्टिफिकेट जो एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बाद का हो, जो एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बाद का इशू हुआ हो, वही आप सभी के लिए एलिजिबल करेगा आपको टीएफडब्ल्यू यानी कि एफडब्ल्यू सीट मिलने में आपकी हेल्प करेगा। यदि आपका जो एफडब्ल्यू सीट है वो जब आपको मिल रहा होगा, यदि आपका जो डॉक्यूमेंट है इनकम सर्टिफिकेट आपका है वह आपका एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस के पहले का है तो आपको एफडब्ल्यू सीट नहीं दी जाएगी। उसके साथ साथ जो आपकी इनकम है वो आपकी एनुअल इनकम जो है वो दो लाख से कम होगी तो ज्यादा चांसेस हैं कि आपको एफडब्ल्यू सीट यानी कि टीएफडब्ल्यू सीट आपको मिल जाएगी स्टूडेंट्स। तो इसका आप ध्यान रखेंगे। तो मैंने आपको बता दिया क्या एलिजिबिलिटी है, ज्यादा से ज्यादा आपकी रैंक है फिर भी आपको मिल जाएगा।
आप लोग हमारी टीम से भी काउंसलिंग करवा सकते हैं। यदि आप नहीं जानते हैं काउंसलिंग का क्या प्रोसेस है, एफडब्ल्यू सीट कैसे मिलता है, क्या चीज कैसे होगी, तो आप हमारी टीम से भी काउंसलिंग प्रोसेस को करवा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में ही दिए गए इंस्टाग्राम अकाउंट पर मेरे पास मैसेज करिए, साथ में डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करिए AKTU के सभी नोटिस प्राप्त करने के लिए। जुड़ जाइए AKTU के नंबर वन काउंसलिंग चैनल से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, love you all, नमस्कार।